अस्रामनेकूम, वेलकम टो ख्रेदारी, मेरा नाम तैयब है, और यह है Infinix Hot 30 की Unboxing और हमारे First Impressions दोस्तों, Infinix Hot 30 recently पाकिस्तानी मार्केट में लाँच हुआ है, और कमपनी ने इसकी रिटेल प्राइस 45,000 रुपीस फिक्स की है अब मैं खुश इस चीज़ पर हूँ कि at least पाकिस्तानी मोबाइल इंडस्ट्री थोड़ा सा रिवाइब होना शुरू की है और कमपनी इस वक्त ने ने मॉडल्स लेकर आ रही है, जो के डेफिनेटली एक काफी ज़ादा अच्छी बात है अब यहाँ पर इस फॉन के कुछ हाइलाइटिं फीचर्स की बात करें 8GB RAM के साथ 128GB built-in storage आती है अब box पर यह mention किया गया कि 16GB RAM है लेकिन यह ऐसा नहीं है 8GB RAM है और 8GB virtual RAM है तो उसको मिला कि 16GB बनती है यहाँ पर इसके display की बात करें तो full HD plus के resolution के साथ आता है 1000 रुपीज में Infinix Hot 30 को consider करना चाहिए या नहीं इसे पहले कि हम इसके unboxing के दरफ चलें चैनल पर नहीं है तो subscribe कर लें साथ ही साथ बैल आइकन को पैस कर लें ताकि latest videos के notification सबसे बहले आपको मिल सके इंस्टाग्राम पर जाके जरूर फॉलो कर लें क्योंकि वहाँ पर कोई भी latest update होती है तो मैं सबसे बहले देता हूँ अब आप लोगों को जादा बोर नहीं करता और हम चलते हैं Infinix Hot 30 को unbox करने है ओके जी तो यह है Infinix Hot 30 का डबा अब यहां पर 16GB RAM के साथ 128GB बिल्टन स्टोरेज को मेंशन किया गया है साथ ही साथ NFC को भी मेंशन किया गया है जिसका मदलब है इस फॉन में NFC भी है और उसके आपको फाइदे भी बताता हूँ अब एक साथ पर चलें तो यहां पर इसके कुछ हाइलाइटिंग फीचर को मेंशन किया गया है 90Hz का रिफ्रेश रेट है इसके बाद यहां पर आपको एक SIM ejection tool देखने को मिलेगा इसके बाद यहां पर आपको एक पार बेक देखने को मिलेगा जो 33 watts का है यह बहुत अच्छा point है यहां पे आपको 33W का पारवेक देखने को मिल रहा है तो आपको अपने फॉन श्पीड़ी चार्ज होता नजर आएगा आगे चलके देखें तो यहां पे आपको एक वरंटी कार्ड देखने को मिलेगा एक साल की ऑफिशल वरंटी है स्वान की इसके लावा यहां पे आपको एक सिलिकन केस भी देखने को मिल जाएगा जिसकी कॉलिटी मुझे काफी ज़्यादा जबरदस लग रही है और काफी बड़े-बड़े कैमरा मॉडियोस है यहां से देखके आइडिया हो रहा है इसके लावा इसके बॉक्स में और कुछ नहीं है अब यहां पे अगर मैं आपको इसका डिजाइन दिखाता चलूँ तो काफी जबरदस डिजाइन मनाया गया है कुछ कर्व में डिजाइन रखा गया जो के देखने में काफी ज़ादा जबरदस लग रहा है बैक साइड पे आपको डूल कैमरा सेटप देखने को मिलता है काफी बड़े-बड़े कैमरा मॉड्यूल रखे गई है और LED फ्लैश डाइट रखी गई है LED फ्लैश लाइट का भी साइज मुझे काफी ज़ादा बड़ा लग रहा है अब फ्रेम की बात करें तो फ्रेम इसका बॉक्सी टाइप है जो के आजकर लेटेस टेंड में चल रहा है राइट साइड पे इसका पाव बटन है इसके अंदर इसका फिंगर्प्रिंट सेंसर है वॉल्यम रॉकर्स हैं टॉप साइड बिल्कुल प्लेन रखी गई है लेट साइड पे इसका सिम ट्रे रखा गया है और नीचे विल साइड की बात करें तो यहां पे आउक्स चैक माइक यूएसबी सी टाइप चारजिंग पोर्ट और स्पिकर ग्रिल्स रखी गई है खोल के देख लेते हैं इसका सिम ट्रे और देखते हैं किस तरह की सिम्स को स्पोर्ट करता है यहां पर एक वक्त में दो सिम्स के साथ मेमरी कार्ट को भी यूज़ कर सकते हैं जो कि डेफिनेटली काफी ज़ादा जबरदस्त बात है और इस फॉन की हैंड फिल मुझे काफी जबरदस लगी है ग्लास फील आ रही है एक्च्वल में फ्लास्टिक है लेकिन भाई ग्लास फील आ रही है काफी प्रेमियम डिजाइन लग रहा है अब कर लेते हैं फॉन को आन और इसको सेट अप करने के बाद वापिस से मिलता हूं आपके साथ जयां दोस्तों हमारा फॉन यहां पर एक्टिवेट हो चुक है तो सबसे बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले की और उसमें लगे वाल पेपर की भाई यहां पर फ्रीफायर का वाल पेपर लगाया गया और इंफिनिक्स होड थल्ती और फ्रीफायर ने आपस में क्लैबरेश दिस्प्ले लगाया गया है फुल एस्टी प्लस रेजुलेशन के साथ आता है और 90 हर्स का हायर रिफ्रेश डेट भी यहां पर रखा गया है अब इस फॉन के पीक ब्राइटनेस की बात कर लीजाए तो 600 नेट्स रखी गई है यानि कि अगर आप इस फॉन को आउड़ भी दिन में भी यूज़ करेंगे तो आपको किसी किसम का ब्राइटनेस वाली साइट से कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा अब आगे जलके स्क्रीन तो बाडी रेशो की बात कर लें तो मुझे अक्सर फॉन्स में यह बहुत ज्यादा इशू रहता है कि बाई चिन दिस्प्लेय रखा गया है जो के लेटस्टेंड में है पुराने दौर का घिसा पिटा नॉच वाला डिस्प्लेय नहीं रखा गया तो अब रहुल डिस्प्लेय के एक्स्पीरियन से मैं अभी तक काफी जादा सैटिस्वाइड हूँ अब आगे जलके इसके प्लैटफॉर् होजेगी विट्शुल रेम को जब आप एक्स्पेंड करते हैं तो आपकी रोम से उतनी स्टोरेज कर जाती है यानि के रचीप स्टोरेज कर जाएगी और आपकी रैम में शामिल होजेगी तो यह काफी जादा पॉस्टिव बात है स्क्रीन डेजलेशन की बात करें तो तो अब यहां पर 50 मेगा पिक्सल के सेलफी शूटर है और अगर हम चिप सेट की बात करें तो मेडियाडेक का हिलियो जी एटी एटी एट यह चिप सेट लगाया गया है जो कि अब से पहले हमने काफी जाई डिवाइसीज में देखा और काफी जबर्दस चिप सेट है स्पेश अब यहां पर GPU की बात कर ली जाए तो Mali G52 का GPU लगाया गया है अब बात कर लेते हैं हम इसके कुछ security features की तो Infinix or 30 में आपको face unlock और fingerprint दोनों ही की support देखने को मिलेगी अब check out कर लेते हैं जरा face unlock को और यहां पर face unlock की speed ठीक ठाक है लेकिन अगर हम compare करें इसको fingerprint से तो थोड़ी सी slow है नहीं भाई अब यह तो तेज हो गई face unlock की speed भी भाई यहां पर काफी fat है लेकिन still fingerprint से compare करेंगे तो थोड़ी सी slow है अब आगे चलके इस phone के camera's की बात करने तो back side पर आपको dual camera setup देखने को मिलेगा जहां पर आपको 8 Megapixels का selfie shooter देखने को मिलेगा खुलकर देखते हैं इसके camera's को और देखते हैं कौन-कौन से mods available है यहां पर सबसे पहले आपको film mod देखने को मिलेगा वीडियो मौड देखने को मिलेगा जहां पर maximum आप 2K पर अपनी वीडियो को shoot कर सकते हैं 30 fps पर इसके बाद आपको मेरी तो काफी तमीजदार selfie लिया है गुजारा कर रहा है result 8 Megapixels का camera है तो आपको इस पे थोड़ा सबरदाश करना पड़ेगा अब आगे चलके हम इसके back camera से भी एक फोटो लेके देखते हैं और देखते हैं कैसा result निकल के सामने आता है क्योंके back camera जो है इसका 50 Megapixels का है तो यहां पे back camera से हमने अपनी एक फोटो लिया और back camera का result मुझे काफी ज्यादा बेतर लग रहा है बाइदावए अगर आप इसके camera review में तो मुझे comment section में जरूर बताना है मैं इसका dedicated camera review भी कर दूँगा और back camera मुझे बेतर लग रहा है यहां पे detail काफी अच्छे से show कर रह लगा है इसके back camera का result भी अच्छा लगा है अगर display की बात करें तो display काफी ज़्यादा कमाल है 1080p का resolution है साथके साथ 90 Hz का refresh rate भी है इस price cap में आजकल बहुत सरी जो बड़ी-बड़ी brands है वो हमें 720p का display दे रही है और हमारे बड़े-बड़े YouTubers को 720 और 1080p में difference भी नहीं पता चलत like Samsung हो गया, Oppo हो गया, Vibo हो गया, अगर उनको compare करते वे देखें तो भाई ये इस वगत बहुत अच्छी price में है, RGB RAM के साथ है तो definitely इन हालात में ये price justify करती है और अगर आप इस phone को खुपसूरती के तौर पे, normal daily life usage के तौर पे लेना चाते हैं तो definitely आप इसको consider कर सकते हैं, बाकी इसका gaming review अगर आप लोगों को चाहिए, PUBG टेस्ट चाहिए, मुझे comment section में जरूर बताएगा, अलग से video बना दूँगा आप लोगों के लिए, Infinix Hot 30 के बारे में मजीद कुछ जाना हो तो मुझे comment section में जरूर बताएगा, अगली वीडियो तक के लिए अपना बहुत सर मेरा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी द्वाओं में याद रखिएगा, take care, Allah Hafiz